हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल में। फ्रेंड्स, आज की इस video में हम B A B com M A M com का प्राइवेट एग्ज़ाम फॉर्म फिल करके दिखाएंगे। B A B com M A M com के प्राइवेट के स्टूडेंट अपना एग्ज़ाम फॉर्म किस तरह से फिल करेंगे, आप लोगों को इस video के माध्यम से स्टेप बाय स्टेप बताया जाएगा। क्या क्या डॉक्यूमेंट आपको फॉर्म में फिल करने हैं, क्या क्या डिटेल्स आपको भरनी है, एग्ज़ाम फॉर्म की फ़ीस कितनी है, इसकी पूरी इन्फॉर्मेशन आपको स्टेप बाय स्टेप इस video के माध्यम से दी जाएगी। तो आप लोग इस video को लास्ट तक देखें, पसंद आए तो लाइक शेयर करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। तो आप लोग अपने मोबाइल फ़ोन में, कंप्यूटर में, लैपटॉप में, जिसमें भी अपना फॉर्म भर रहे हो उसमें किसी भी ब्राउज़र को ओपन कर लोगे और ओपन करने के बाद में सर्च बार में टाइप करोगे KUK private form. इसके बाद में आप लोगों को पहली साइट पर क्लिक करना है, online examination form for private candidates. अब आप KUK की ऑफिशियल वेबसाइट पर आ जाओगे। आप लोगों को इस वेबसाइट का लिंक video के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएगा। अब यहाँ पर आपको फर्स्ट नंबर पर ऑप्शन दिख रहा होगा, click here to register and and login, तो इस पर आप लोगों को क्लिक करना है। अब अगर आप लोग ऑलरेडी रजिस्टर्ड हैं पहले से तो आप लोग यहाँ से अपना फॉर्म फिल कर सकते हो। यूज़र नेम, एंटर पासवर्ड डालकर लॉगिन पर क्लिक करके अपना फॉर्म फिल कर सकते हो। अगर आप लोग फर्स्ट टाइम फॉर्म फिल कर रहे हो तो आप लोगों को पहले रजिस्ट्रेशन करना होगा, इसके बाद में आप लोगों को अपना फॉर्म भरना है। तो रजिस्ट्रेशन से लेकर पूरा फॉर्म फिल करके मैं आप लोगों को इस video के माध्यम से स्टेप बाय स्टेप दिखाऊंगा। तो यहाँ पर आप लोगों को पहला ऑप्शन दिख रहा होगा एंटर फर्स्ट नेम का, आगे है एंटर मिडिल नेम और आगे है एंटर लास्ट नेम। तो अगर आपका फर्स्ट, मिडिल और लास्ट नेम है तो फिल कर सकते हैं। अगर फर्स्ट और लास्ट नेम है तो फर्स्ट और लास्ट नेम ही फिल कर दें। आगे ऑप्शन है एंटर ईमेल का, तो यहाँ पर आप लोग अपनी ईमेल आईडी फिल कर दें। और आगे ऑप्शन है एंटर मोबाइल नंबर का, तो यहाँ पर आप लोग अपना मोबाइल नंबर फिल कर दें। इसके बाद में आप लोगों को सेंड ओटीपी वाले बटन पर क्लिक करना है। अब आपकी ईमेल आईडी पर और आपके फ़ोन नंबर पर एक एक ओटीपी जाएगा, दोनों ओटीपी आप लोगों को यहाँ पर फिल करने हैं। तो मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी दोनों ओटीपी आप लोग यहाँ पर फिल करेंगे। यहाँ पर हमने मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी दोनों ओटीपी यहाँ पर फिल कर दिए हैं। अब आपको अपना पासवर्ड बनाना है। पासवर्ड बनाने के लिए आपको अपने पासवर्ड का पहला वर्ड कैपिटल लेना है, इसके बाद में स्मॉल लेटर आने चाहिए, इसके बाद में स्टार, हैज़ या एट the rate कुछ आना चाहिए और इसके बाद में कोई नंबर आना चाहिए। और कंफर्म पासवर्ड में भी ये सेम पासवर्ड फिल कर दें। इसके बाद में नीचे ये कैप्चा आपको दिख रहा होगा, ये कैप्चा एंटर कैप्चा में आप लोग फिल कर देंगे। और इतनी सारी डिटेल फिल करने के बाद में अब आप लोगों को रजिस्टर वाले बटन पर क्लिक करना है। आप देख सकते हैं कि आपका रजिस्ट्रेशन कंप्लीट हो गया है। इसके बाद में दोस्तों आप लोगों को साइड में आपका नाम दिख रहा होगा और आपको नीचे दिख रहा होगा डैशबोर्ड और रजिस्ट्रेशन फॉर्म का ऑप्शन। अब आप लोगों को रजिस्ट्रेशन फॉर्म वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। इसके बाद में आप लोगों का यहाँ पर फॉर्म ओपन होगा। इसके बाद में आप लोगों को यहाँ पर कुछ डिटेल्स फिल करनी है। करंट प्रोग्राम डिटेल्स हैं ये। एग्ज़ाम टाइप में आप लोग जाएंगे और एग्ज़ाम टाइप सिलेक्ट कर लेंगे। फुल पेपर है, री अपेयर है या फिर कंपार्टमेंट है, एडिशनल है या फिर इम्प्रूवमेंट है।
तो यहाँ पर हमारा फुल पेपर है, आप लोगों का जो भी है आप लोग अपना सेलेक्ट कर लेना। इसके बाद में आगे ऑप्शन है कोर्स का, तो इसमें जाएंगे और आप लोग अपना कोर्स सेलेक्ट कर लेंगे। Bachelor of arts, bachelor of commerce, जो भी आपका कोर्स है आप लोग अपना कोर्स यहाँ से सिलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद में आगे ऑप्शन है टर्म एंड ईयर का, इस पर क्लिक करेंगे और आप लोगों का फर्स्ट ईयर है, सेकंड ईयर या फिर थर्ड ईयर है, कौन सा ईयर है आप लोग यहाँ से अपना ईयर सेलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद में कैपेसिटी अपीयरिंग का ऑप्शन है, इस पर क्लिक करेंगे और आप लोग वुमेन है, के you employ है या फिर सर्विंग मिलिट्री पर्सनल है, जो भी है आप लोग सेलेक्ट कर सकते हैं। अब आगे ऑप्शन है are you already registered student of Kurukshetra university. अगर आप के यू के में ऑलरेडी रजिस्टर्ड हैं पहले से तो यस कर सकते हैं। यस करेंगे तो आप लोगों को यहाँ पर डिटेल्स देनी होगी, अन्यथा आप इसको नो पर क्लिक कर दें। अब आप लोगों को अपनी पर्सनल डिटेल्स फिल करनी है। आपका नेम यहाँ पर फिल होकर आएगा। अब आपको अपना फादर नेम और मदर नेम फिल करना है। बाद में आपको डेट ऑफ बर्थ पर जाना है और आप लोग अपनी यहाँ पर डेट ऑफ बर्थ फिल करेंगे। डेट ऑफ बर्थ फिल करने के बाद में आगे जेंडर का ऑप्शन है, आप लोग जेंडर अपना सेलेक्ट कर लें, मेल हैं आप लोग या फिर फीमेल है। इसके बाद में आगे ऑप्शन है कैटेगरी का, सिलेक्ट पर जाएंगे, अपनी कैटेगरी सेलेक्ट कर लेंगे, B C, D S P, general, जो भी आपकी कैटेगरी है, एस सी, जनरल, आप लोग सेलेक्ट कर सकते हैं। दोस्तों अगर फॉर्म भरते टाइम अगर आपका फॉर्म क्लोज हो जाए किसी भी वजह से, अगर आपका फॉर्म कट हो जाए तो आप लोग दोबारा से यूज़र नेम में अपनी ईमेल आईडी फिल करके और पासवर्ड में अपना पासवर्ड फिल करके लॉगिन कर सकते हो। S C, general, S T, O B C जिस भी कैटेगरी से आप लोग बिलोंग करते हैं आप लोग अपनी कैटेगरी यहाँ पर सेलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद आगे रिलीजन का ऑप्शन है, रिलीजन पर क्लिक करें और अपना रिलीजन सेलेक्ट कर लें। फिर इसके बाद में आपको आधार नंबर का ऑप्शन दिख रहा होगा, इस पर क्लिक करें और यहाँ पर आप लोग अपना आधार नंबर फिल कर रहे हैं। नीचे ऑप्शन है रेजिडेंटल एरिया का, तो अगर आपका एरिया रूरल है, अगर ग्रामीण है तो रूरल पर क्लिक कर दें, अगर आपका एरिया शहरी है तो अर्बन पर क्लिक कर दें। तो आपको परमानेंट एड्रेस और करस्पॉन्डेंस एड्रेस का ऑप्शन मिलेगा। Address line first, line second, अपना यहाँ पर एड्रेस फिल कर दें। एड्रेस लाइन फर्स्ट या फिर सेकंड दोनों फिल कर सकते हैं या फिर एक फिल कर सकते हैं। नीचे ऑप्शन है पिन कोड का, तो यहाँ पर पिन कोड डाल दें अपने एरिया का। आगे डिस्ट्रिक्ट का ऑप्शन है, आपका डिस्ट्रिक्ट क्या लगता है आप लोग यहाँ पर अपना डिस्ट्रिक्ट डाल दें। और आगे सिटी का ऑप्शन है, सिटी यहाँ पर अपनी फिल कर दें। और नीचे स्टेट और कंट्री का ऑप्शन है, तो स्टेट में अपना स्टेट डाल दें और कंट्री में अपनी कंट्री डाल दें। इसके बाद आगे परमानेंट एड्रेस डिटेल्स का ऑप्शन है, तो अगर आपका परमानेंट एड्रेस भी सेम है तो इस पर टिक लगा दें, तो सेम एड्रेस नीचे भी फिल हो जाएगा। अब नीचे आएंगे, यहाँ पर प्रीवियस एकेडमिक डिटेल्स का ऑप्शन है, तो अगर आप लोग एम ए एम कॉम का फॉर्म भर रहे हो तो यहाँ पर आप लोगों को बी ए बी कॉम की डिटेल्स फिल करनी है। अगर आप लोग बी ए बी कॉम का फिर फॉर्म फिल कर रहे हो तो आप लोगों को ट्वेल्थ की डिटेल्स यहाँ पर फिल करनी है। पहला ऑप्शन है प्रीवियस एग्जाम नेम का, तो यहाँ पर आप लोग ट्वेल्थ डाल सकते हैं। आगे ऑप्शन है प्रीवियस बोर्ड यूनिवर्सिटी नेम, कौन से बोर्ड से या फिर यूनिवर्सिटी से आपने ट्वेल्थ किया है यहाँ पर आप लोग फिल कर दें।
आगे ऑप्शन है प्रीवियस पास आउट ईयर, कौन से ईयर में आपने अपना ट्वेल्थ क्लियर पास किया है वो आप लोग यहाँ पर पास आउट ईयर फिल कर दें। इसके बाद में प्रीवियस रोल नंबर का ऑप्शन है, तो आप लोग अपने ट्वेल्थ का रोल नंबर यहाँ पर फिल कर दें। इसके आगे रिजल्ट का ऑप्शन है, तो यहाँ पर रिजल्ट में जाकर पास फेल जो भी है आपका सिलेक्ट कर लें। इसके बाद में रिजल्ट सिस्टम पर क्लिक करेंगे और यहाँ से ग्रेड बेस्ड था या फिर परसेंटेज बेस्ड था वो यहाँ पर आप लोग सिलेक्ट कर लेंगे। आगे ऑप्शन है टोटल मार्क्स का, तो आपका ट्वेल्थ का टोटल मार्क्स कितना था वो आप लोग यहाँ पर फिल कर दें। ऑप्शन है ऑब्टेंड मार्क्स का, कितने नंबर आपने प्राप्त किए थे वो यहाँ पर आप लोग फिल कर दें। फिर इसके बाद में आप लोगों को नेक्स्ट पर क्लिक करना है। इसके बाद दोस्तों आपका रिकॉर्ड सक्सेसफुली सेव हो जाएगा। अब आप यहाँ पर आप लोगों को दिख रहा होगा प्रोफाइल पिक्चर और सिग्नेचर का ऑप्शन। अब आप लोगों को यहाँ पर अपना फ़ोटो और सिग्नेचर अपलोड करना है। साइज़ यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं only one file is allowed with 300 K B, तीन सौ के बी का यहाँ पर आपका फ़ोटो होना चाहिए मैक्सिमम। तो फ़ोटो और सिग्नेचर अपलोड करने के बाद में आप लोग नीचे आओगे, यहाँ पर अब आपको हरियाणा डोमिसाइल का सर्टिफिकेट अपलोड करना है। तीन सौ के बी का आपका पीडीएफ होना चाहिए। इसके बाद में प्रीवियस क्वालिफिकेशन सर्टिफिकेट आपको अपलोड करना है। ट्वेल्थ की मार्कशीट आप लोग यहाँ पर अपलोड कर सकते हो। अब नीचे आप लोगों को माइग्रेशन सर्टिफिकेट यहाँ पर अपलोड करना है।
तो दोस्तों ये सारे डॉक्यूमेंट यहाँ पर हमने फिल कर दिए हैं। अब फिल करने के बाद में आप लोगों को नेक्स्ट पर क्लिक करना है। नेक्स्ट पर क्लिक करने के बाद में आपके सामने तीसरा सेक्शन ओपन होगा एग्जामिनेशन फॉर्म का, और इसके बाद में चौथा सेक्शन है प्रीव्यू एंड पेमेंट का। अब देखो यहाँ पर आपके सामने स्टेशन डिटेल्स का ऑप्शन आएगा। डिस्ट्रिक्ट्स में जाएंगे और अपना यहाँ पर डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट कर लेंगे और इसके आगे एग्जाम स्टेशन फर्स्ट का ऑप्शन आएगा, तो यहाँ से एग्जाम स्टेशन सेलेक्ट कर लेंगे। अब नीचे ऑप्शन है पीपल विद डिसेबिलिटीज़, तो अगर आप ब्लाइंड या डीफ हैं और अपने हैंड से लिखेंगे तो इस पर टिक लगा सकते हैं, अगर नहीं है तो इसको छोड़ दें। अब नीचे आप लोगों को सब्जेक्ट दी गई है, सब्जेक्ट आपको कैसे फिल करनी है वो आपको यहाँ पर बताया गया है, आपको कौन कौन से कोर्स पढ़ने हैं कौन से ईयर में, उसकी जानकारी आपको यहाँ पर दी गई है। और बाकी आप लोग इंस्ट्रक्शन को पढ़ना है, इंस्ट्रक्शन को पढ़ने के बाद में सही तरीके से अपनी सब्जेक्ट फिल करें। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि एग्जाम डिटेल्स आपको यहाँ पर दी गई है। ईयर फर्स्ट में आपको टोटल पाँच यहाँ पर सब्जेक्ट पढ़नी है, टोटल कोर्स मिनिमम पाँच सब्जेक्ट, मैक्सिमम पाँच। और यहाँ पर आपको कोर कोर्स की जानकारी दी गई है, अगर आप कोर ग्रुप्स लेते हो तो मिनिमम एक और मैक्सिमम एक आप ले सकते हैं। और अगर आप टोटल कोर्स, कोर कोर्स लेते हो तो आप मिनिमम टू और मैक्सिमम टू यहाँ पर ले सकते हैं। तो अगर आप कोर ग्रुप्स लेते हो तो आपको मिनिमम एक सब्जेक्ट यहाँ से लेनी है और बाकी की चार सब्जेक्ट आपको इलेक्टिव ग्रुप में से लेनी है, इलेक्टिव कोर्स में से। और अगर आप टोटल कोर कोर्स लेते हो तो मिनिमम टू सब्जेक्ट आपको यहाँ से लेनी है और बाकी इलेक्टिव कोर्स में से लेनी है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि कोर ग्रुप में से minimum two maximum two is compulsory group, तो यहाँ से दो सब्जेक्ट यहाँ पर ऑलरेडी सिलेक्ट हैं।
अब यहाँ पर छात्र ध्यान दें, इलेक्टिव कोर्स की आपको जानकारी दी जा रही है। टोटल इलेक्टिव ग्रुप आपको अगर लेते हो तो आप यहाँ से तीन सब्जेक्ट ले सकते हैं मिनिमम, तीन मैक्सिमम। और अगर आप टोटल इलेक्टिव कोर्स लेते हो तो तीन मिनिमम और तीन मैक्सिमम आप यहाँ से ले सकते हो। इलेक्टिव ग्रुप आपको दिए गए हैं, elective group first, elective group second, third, fourth और ये फिफ्थ। तो इलेक्टिव ग्रुप फर्स्ट में से मिनिमम आप जीरो सब्जेक्ट ले सकते हैं और मैक्सिमम आप एक सब्जेक्ट ले सकते हैं। इलेक्टिव ग्रुप सेकंड में से आप एक सब्जेक्ट ले सकते हैं मैक्सिमम। इलेक्टिव ग्रुप थर्ड में भी आप एक सब्जेक्ट ले सकते हैं मैक्सिमम। और इलेक्टिव ग्रुप फोर्थ में भी आप एक सब्जेक्ट ले सकते हैं और अगर ना लें फिर भी आपको कोई प्रॉब्लम नहीं है। और नीचे इलेक्टिव ग्रुप फिफ्थ दिया गया है, यहाँ से भी आप एक सब्जेक्ट मैक्सिमम ले सकते हैं और मिनिमम ज़ीरो ले सकते हैं। और नीचे कंपलसरी इलेक्टिव ग्रुप है तो यहाँ से आपको एक सब्जेक्ट कंपलसरी लेनी है, मिनिमम एक subject, maximum one subject, minimum एक सब्जेक्ट आपको यहाँ से लेनी ही है। तो मिनिमम एक सब्जेक्ट आप यहाँ से लें और आप ऊपर आएंगे, यहाँ पर आपको दिखेंगी total elective group, minimum three subject आप यहाँ से ले लें इलेक्टिव ग्रुप में से या फिर इलेक्टिव कोर्स में से। और अगर आप टोटल कोर ग्रुप्स लेते हो तो मिनिमम आपको एक सब्जेक्ट लेनी है और अगर आप टोटल कोर कोर्स लेते हो तो मैक्सिमम आपको टू यहाँ से लेनी है। और टोटल आपको यहाँ पर पांच सब्जेक्ट लेनी है कोर ग्रुप, इलेक्टिव कोर्स और नीचे कंपलसरी कोर्स में से। तो यहाँ पर दोस्तों हमारी कोर ग्रुप में टू सब्जेक्ट यहाँ पर सेलेक्ट हैं और तीन सब्जेक्ट हमें और लेनी है। तो इलेक्टिव ग्रुप में से हम दो सब्जेक्ट और ले लेते हैं और नीचे कंपलसरी इलेक्टिव में से एक सब्जेक्ट यहाँ से हम ले लेते हैं। तो इस प्रकार सब्जेक्ट सिलेक्शन करने के बाद में अब आप लोगों को नेक्स्ट पर क्लिक करना है। आप देख सकते हैं कि are you sure do you want to confirm exam form. तो अगर आप एग्ज़ाम फॉर्म सबमिट करने के लिए कंफर्म हैं तो आप लोग ओके पर क्लिक कर सकते हैं। अगर आप सब्जेक्ट में कोई सिलेक्शन करना चाहते हैं तो अभी यहाँ से सिलेक्शन कर सकते हैं और आपको इंस्ट्रक्शन भी दिए गए हैं, वो भी आप लोग पढ़ सकते हैं कि उनमें क्या क्या आपको बताया गया है। तो अगर आप लोग कन्फर्म हैं तो ओके पर क्लिक कर देंगे। तो जैसे ही आप लोग ओके पर क्लिक करेंगे आपका पूरा फॉर्म आपको दिखाया जाएगा। आप यहाँ पर देख सकते हैं अपनी जो जो डिटेल्स यहाँ पर फिल करिए वो डिटेल्स आपको पूरी यहाँ पर दिखाई जाएगी। अब यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि एग्जामिनेशन फ़ी आपको यहाँ पर दिखेगी दो हज़ार रुपये और आपको यहाँ पर आपके एग्ज़ाम डिटेल्स आपको दिखाएगी, exam name, exam type, exam station और course name, course subject, course type. आप लोग अपनी सब्जेक्ट भी यहाँ पर देख सकते हैं। और नीचे आपकी पेमेंट डिटेल्स है, दो हज़ार रुपये आपको फ़ीस पे करनी है। तो अगर आप लोग कंफर्म हैं तो इस पर टिक लगा देंगे, I agree and continue to make payment. इसके बाद में आप लोगों को क्लिक here to pay पर क्लिक करना है।
फिर आप किसी भी तरीके से पेमेंट कर सकते हैं। कई सारे ऑप्शन आपको यहाँ पर मिल जाएंगे, ICICI bank detail, ICICI bank corporate, other bank, इधर नेट बैंकिंग और यूपीआई का भी ऑप्शन है। आप किसी भी तरीके से पेमेंट कर सकते हैं। तो आप लोग इस तरीके अपना फॉर्म का पेमेंट कर दें। पेमेंट करने के बाद में नीचे ही प्रिंट का ऑप्शन आ जाएगा। उस प्रकार से आप लोग अपने फॉर्म को प्रिंट निकल प्रिंट कर लें, प्रिंट उसका निकाल लें और कॉलेज में आप लोग सबमिट कर दें। तो इस तरीके से आप सभी छात्र अपना प्राइवेट एग्ज़ाम फॉर्म फिल कर सकते हैं। अगर आपको कोई चीज़ समझ में नहीं आई हो तो आप लोग कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। और अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आई तो लाइक शेयर ज़रूर करें और इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे कि आपको हमारे इस चैनल के माध्यम से सारी जानकारी मिलती रहे।